हेलो दोस्तों, बॉस ऑफ इंडिया शेयर बाजार में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम IPO से रिलेटेड बातें करने वाले हैं। जैसे कि आपको पता है, पिछले काफ़ी टाइम से हर वीक दो दो IPO आ रहे हैं और अच्छा LISTING GAIN भी दे रहे हैं और दो IPO का लिस्ट भी होने वाला है इस वीक में, और इसी वीक दो IPO और आने वाले हैं। बट हम एक स्पेसिफिक एक IPO से रिलेटेड बातें करने वाले हैं, तो उससे रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन जानेंगे। बट इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारे channel boss of India share बाज़ार को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ, ताकि मैं इस तरह की वीडियो लाते रहूँ और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं और सीधे हम उस IPO से रिलेटेड बात कर लेते हैं। तो उस IPO का नाम है UTI asset management company limited IPO। तो एसेट मैनेजमेंट कंपनी क्या होता है? ऑलरेडी दो asset management company AMC short form है एसेट मैनेजमेंट कंपनी का, जो ऑलरेडी दो company HDFC AMC as well as Nippon Life, ये दो asset management company already market में लिस्ट है। एक लार्ज कैप है, एक मिडिल कैप है। तो एक और IPO आ रहा है जिसका नाम है UTI। तो UTI का नाम आपने ज़रूर सुना होगा। तो इससे रिलेटेड हम बातें करने वाले हैं। तो ये UTI ये AMC है, तो अपना IPO ला रही है, कब ला रही है, कैसे ला रही है, इससे रिलेटेड बातें कर लेते हैं। क्या कंपनी एग्जैक्टली करती है, क्या क्या इनके पोर्टफोलियो में है, तो देख लेते हैं। तो देखिए, ऑन इनकॉर्पोरेट इन 2002, मतलब 2002 में ये इनकॉर्पोरेट हुआ था। तो UTI AMC is the business of managing the domestic mutual funds of UTI mutual funds, provides portfolio management service to institutional client and high net worth individuals like employee provident funds, organization, national skill development funds। तो एग्जैक्टली है क्या? तो AMC जो होता है, मैंने ऑलरेडी आपको एक अपनी पहली वीडियोस में भी AMC का जब जिक्र किया है तो बताया कि एक तरीके का म्यूचुअल फंड है। ओके, तो ये क्या करता है कि इनके जो बड़े बड़े क्लाइंट्स होते हैं, NRI होते हैं, और जो इनके बड़े बड़े इंडिविजुअल्स होते हैं, जो जैसे कि प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन होती है, तो इनके फंड्स को मैनेज करते हैं। ओके, और म्यूचुअल फंड में तो आपको पता ही है, आप सभी लोग पास पैसा भी लगाते हैं, जिन्हें स्टॉक मार्केट की नॉलेज नहीं होती है वो उसमें पैसा भी लगाते हैं म्यूचुअल फंड के थ्रू, तो आपको अच्छा एक रिटर्न भी मिलता है 10% 12% का। तो ये सारा का सारा एक और UTI है। तो UTI है क्या है, तो इससे रिलेटेड और भी हम बातें जानेंगे। तो आपको बताना चाहता हूँ कि जो ये UTI AMC है is the largest AMC in the India in terms of total AMU। तो AMU का मतलब है एसेट अंडर मैनेजमेंट। तो एसेट अंडर मैनेजमेंट की अगर की बात की जाए तो ये सबसे बड़ा इंडिया का लार्जेस्ट AMC है। तो और सेवन्थ नंबर का seventh largest AMC in India in terms of mutual fund QAAUM। तो ये अगर AMC QAM की बात की जाए तो इस केस में ये सातवां सबसे बड़ा म्यूचुअल फंड है, जिसकी नेटवर्थ कितनी है, लगभग लगभग 1542.3 billion rupees and also has the largest share of monthly average AMU Amongst top 10 Indian AMC। तो उसमें अभी बात की जाए तो उसमें भी सबसे बड़ा, टॉप 10 AMC में भी ये सबसे बड़ा है। ओके, तो इसका जो बिजनेस है काफ़ी बड़ा है, काफ़ी जगह पर है, B30 cities में है, पूरे इंडिया को ऑलमोस्ट कैप्चर करता है। Domestic mutual funds account for 72.7%। जो मैनेजमेंट फीस के थ्रू जो इनका वो आता है, the management fees from domestic mutual funds account for 72.7%। तो 72.7% इनका जो आता है वो डोमेस्टिक म्यूचुअल फंड्स के थ्रू आता है। टोटल इनकम ऑफ कंपनी, जो इनकी इनकम जो कंपनी है वो 72.7% डोमेस्टिक म्यूचुअल फंड्स के थ्रू आता है। तो इसके अलावा ये काफ़ी पुरानी और सबसे पहली AMC has establish the first mutual fund, जो इंडिया का ये सबसे पहला म्यूचुअल फंड है और लगभग 55 सालों से, ओके, इसकी जो हिस्ट्री है वो भी काफ़ी बड़ी है, मतलब 55 सालों से ये इंडिया में एग्जिस्ट करता है। और काफ़ी बड़े बड़े बिजनेस, 273 बिजनेस डेवलपमेंट एसोसिएट्स है इसके। चीफ एजेंट्स की बात, चीफ एजेंट्स हैं and 33 other official points of acceptance. और इसके अलावा इनके 51,000 इंडिपेंडेंट फाइनेंशियल एडवाइज़र भी है। तो इनके अलग अलग इंडिपेंडेंट बड़े बड़े जो लोग होते हैं, जो जिनको स्टॉक मार्केट की नॉलेज है, जो इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड काम करते हैं, उनकी 51,000 इनके इंडिपेंडेंट एडवाइज़र भी है, फाइनेंशियल एडवाइज़र है कह सकते हैं। और जो अब है ये एक्चुअली IPO ना होके ये OFS है। तो इनके जो बड़े बड़े जो कंपनी, जो इनके स्पॉन्सर्स है, लाइक ऐसे जो इनके शेयर होल्डर्स है, वो मिलके OFS ला रहे हैं। तो has 4 sponsor, SBI, LIC, PNB and BOB means Bank of Baroda. तो ये सभी के सभी मिल, ये मेजोरिटी शेयर होल्डर्स है और ये अपनी थोड़ी थोड़ी हिस्सेदारी बेच के OFS ला रहे हैं। और कभी भी मार्केट में जब लिस्ट होता है तो IPO ही कहलाता है। तो ये है exactly OFS but are as a IPO की तरह आ रहा है। ये अपने आप को कंपनी को लिस्ट का BSE और NSE पे लिस्ट करा रहे हैं। कंपनी के फाइनेंशियल्स की तरफ एक बार देख लेते हैं तो आप देखेंगे कि 2018 में लगभग 29,192.52 मिलियंस इन रुपीज़, ओके, इनका जो टोटल एसेट है। फिर इसके बाद वो बढ़ता जा रहा है, 30, फिर 30 हुआ, फिर 31,000 मिलियंस इन रुपीज़, फिर 32। तो एसेट तो कम बढ़ता बढ़ता जा रहा है। और टोटल रेवेन्यू की बात की जाए ईयर ऑन ईयर बेसिस, तो जो देखिए पहले 11,627.47 मिलियन इन रुपीज़, फिर 10, फिर 8, फिर 2710। अब ये क्वार्टर बाई ये क्वार्टर का है, बाकी ये ईयर ऑन ईयर बेसिस है। तो ये ईयर ऑन ईयर बेसिस भी अगर काउंट किया जाए तो ये काफ़ी कम आपको नज़र आ रहा है, क्योंकि हर वक्त ये हर साल टोटल रेवेन्यू इनका घटता जा रहा है। और profit, PAT, profit after tax, okay, tax देने के बाद इनका जो प्रॉफिट बच रहा है देखिए वो भी घटता जा रहा है, 4,050, फिर 3479, फिर 2764, ओके। तो इस तरीके से इनका हर साल रेवेन्यू घट रहा है एज वेल एज इनका पैट घट रहा है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो इस चीज़ पे हमें ज़रूर ध्यान देना चाहिए कि हर साल इनका घटता जा रहा है, क्योंकि मार्केट में और भी बड़े बड़े दिग्गज प्लेयर अब आ गए, कंपटीशन बढ़ता जा रहा है। तो ऑब्वियस सी बात है कि पैट अगर कहीं और से कंपनी को MUTUAL FUNDS को दूसरे म्यूचुअल फंड अच्छे रिटर्न देंगे तो डेफिनेटली कस्टमर उधर की तरफ ही जाएंगे। तो इस तरीके, बट फिर भी आपको रिटर्न्स तो डेफिनेटली मिल ही रहे हैं। बट ऑब्जेक्ट्स की बात की जाए कि क्यों ला रहे हैं ये IPO, तो सिंपल इनका जो मेन मकसद है to achieve the benefit of listing the equity shares on the stock exchange. तो स्टॉक एक्सचेंज में अपने आप को लिस्ट करा के जो ये LISTING GAIN होता है या लिस्ट करा के जो बेनिफिट मिल सकता है इन टर्म्स ऑफ मनी, तो वो इसके लिए ये IPO ला रहे हैं। As well as the sales of up to 3 crore 89 lakh, हाँ 3 crore 89 lakh 87,000, okay, 81 equity shares ये अपने शेयर होल्डर्स इसके सेल कर रहे हैं। और IPO की डिटेल्स के और जान लेते हो तो IPO का जो डेट है, ओके, वो 29 सितंबर, तो आपको बता दूं मंगलवार के दिन ये IPO launch होगा, शुरू होगा, और 1 तारीख तक, 1 अक्टूबर तक आप इसमें ये APPLY कर सकते हैं। तो अप्लाई की डेट ये 29 to 1 है, ओके। एंड इतने इक्विटी शेयर्स है जिनका फेस वैल्यू 10 है। As well as price band की बात की जाए तो IPO का जो इनका प्राइस बैंड है 552 रुपीज़ टू 554 पर इक्विटी शेयर है। तो अब भी अगर आप इसमें पार्टिसिपेट करना चाहेंगे तो कट ऑफ प्राइस पे कीजिएगा, क्योंकि अगर ओवर सब्सक्राइब हो गया तो ये आपको कट ऑफ प्राइस पे ही मिलेगा। और 27 का एक लॉट है इनका, और BSE and NSE दोनों पे आपको लिस्ट होता हुआ नजर आएगा। 29 to 1 इसका ओपन एंड क्लोजिंग डेट है। फाइनलाइज allotment मिले हैं, यानी 7 तारीख को आपको पता चल जाएगी, 7 ऑफ अक्टूबर। 8 ऑफ अक्टूबर को आपको इनका इनिशियल ऑफ फंड्स आपको पता चल जाए, आपका रिफंड मिल जाएगा अगर आपका नाम नहीं आया, आपको अलॉट नहीं हुए इनके शेयर्स, तो IPO में आप नहीं मिला है। और क्रेडिट ऑफ शेयर्स अगर मिल गया है तो आपको 9 तारीख 9 ऑफ अक्टूबर को पता चल जाएगी, आपके डीमैट अकाउंट में आ जाएंगे। और IPO list की जो डेट दे रखी है वो 12 ऑफ अक्टूबर है। 12 ऑफ अक्टूबर को 10 बजे के अराउंड आपका ये यहाँ पर लिस्ट होता हुआ नज़र आ जाएगा आपको, और फिर उस पता चल जाएगी कि आपको LISTING GAIN कितना हुआ है, कितना नहीं हुआ है, और ग्रे मार्केट में क्या प्राइस चल रहा है उसके बारे में भी हम बात कर देंगे अभी। तो ये मैं मिनिमम आपको 1 लॉट ले सकते हैं और मैक्सिमम आप 13 लॉट ले सकते हैं, जो लगभग 1,95,000 के अबाउट है, और 15,000 के नीचे ही आपको एक लॉट मिलेगा। और UTI IPO promoters जो होल्डिंग है, ओके, अभी है लगभग 98.96%, ओके। और जो बेचने के बाद कितनी हो जाएगी वो आपको बाद में पता चली जाएगा। UTI IPO offered investors, आपको बता देता हूँ किसके लिए, किस कैटेगरी के लिए कितना है। तो QIB के लिए लगभग 50% रखा है इन्होंने, और नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के लिए 15% और रिटेल इन्वेस्टर के लिए 35%। जैसे कि आपको पता है हैप्पीएस्ट महीने में सब लोगों को मोस्टली नहीं मिला, इसका रीज़न यही था कि ये 35 की जगह 10% ही था रिटेल इन्वेस्टर के लिए, बट यहाँ पर अच्छी अपॉर्चुनिटी है, 35% इन्होंने रिटेल इन्वेस्टर के लिए रखा है, तो एक अच्छी बात है। इसके अलावा UTI asset management company is available at more than 20% premium. तो आपको बताना चाहता हूँ ग्रे मार्केट में जो इसका भी प्राइस चल रहा है वो चल रहा है 20% के अब हिसाब से, मतलब 20% तक का आपको प्रॉफिट मिल सकता है। तो ये रही बात सारे के सारे IPO से रिलेटेड। बट आपको बताना चाहता हूँ एक चीज़ का जिक्र बताना चाहता हूँ, अभी जो आप ये 20% जो आपका चल रहा है कि 20% प्रीमियम मिल सकता है, बट आपको बताना चाहता हूँ कि ये लिस्ट 29 to 1 से एक, बट एक से अगर देखा जाए अलॉटमेंट लिस्ट हो रहा है लगभग 12 तारीख को, तो 1 से 12 तारीख के बीच में लगभग 11 दिन है। अगर 11 दिन में एज यूजुअल जो भी मैं बात बताता हूँ कि 11 दिन में अगर मार्केट में कुछ भी अस्त व्यस्त हुआ, अगर ऊपर नीचे कुछ हुआ, अगर मार्केट सही चलता रहा, जैसे कि अभी पिछले टाइम पिछले 5 to 6 trading session में काफ़ी मार्केट गिरा है, अगर ऐसा कुछ हुआ तो इसमें LISTING GAIN जो 20% दे रखा है वो घट जाएगा। बट अगर अलॉटमेंट अच्छा हुआ, इनका जो सब्सक्रिप्शन अच्छा हुआ, सारे के सारे बढ़ गए और 100 टाइम्स 150 टाइम्स इस तरीके से अगर सब्सक्रिप्शन बढ़ जाता है, तो आपको बताना चाहता हूँ ये प्रीमियम जो ये है 20% जो अभी दे रखा है प्रीमियम, ये ग्रे मार्केट में जिसे डब्बा बाजार भी कहते हैं, तो ये बढ़ के 20% की जगह और भी ज़्यादा हो सकता है। But it's depends on subscription की कितना ये सब्सक्राइब होता है विद इन 3 डेज। ओके, तो ये सारा का सारा UTI से रिलेटेड था। एसेट मैनेजमेंट कंपनी आपको ऑलरेडी पता ही है, दो कंपनी ऑलरेडी लिस्ट है, HDFC AMC as well as Nippon. और जब ये लिस्ट हो जाएगी 12 तारीख को, तो एक और कंपनी हमारी लिस्ट होती हुई दिखाई जाएगी, जी UTI asset management company. तो इसके बाद आपको क्या करना है, तो जैसे कि मैंने आपको अभी इसके फंडामेंटल्स थोड़े से यहाँ पर जो दे रखे हैं मैंने देखा है, तो रेवेन्यू घटता जा रहा है और पैट घटता जा रहा है। तो इसमें हिस्सा लेना या नहीं लेना ये तो फर्स्ट और सेकंड डे पे ही पता चलेगा कि किस तरीके से लोग इसमें रिएक्ट कर रहे हैं। फिर उसके बाद ही हम डिसाइड कर सकते हैं कि इसमें हमें पार्टिसिपेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसका रेवेन्यू एंड पैट दोनों का दोनों घटता हुआ नज़र आ रहा है। और अभी कोविड का भी सीज़न चल रहा है और म्यूचुअल फंड किस स्थिति से गुजर रहा है ये कहने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि AMC HDFC भी देखेंगे तो आप कंटिन्यूसली गिरता जा रहा है, निपॉन भी गिरता जा रहा है। तो ये सारी बातें हैं, तो इसे ध्यान में रख के हम जब ये IPO open होगा उस डेट से लेके एक वेट करेंगे और लास्ट डे में डिसाइड करेंगे कि हाँ हमें लेना चाहिए या नहीं। तो ये सारी की सारी अगर अच्छा खासा सब्सक्राइब होता है तो हम भी पार्टिसिपेट कर लेंगे, अदरवाइज़ इसका रेवेन्यू पैट देख के मन नहीं कर रहा है कि इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए, क्योंकि म्यूचुअल फंड ऑलरेडी काफ़ी स्ट्रगल कर रहा है। तो ये सारी UTI AMC से रिलेटेड बातें थी। अगर आपको ये अच्छा लग रहा है तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एज वेल एज मार्केट को देखते हुए आप APPLY कर सकते हैं। Date and everything I have already discuss with you. और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करिए, एज वेल एज हमारे इस चैनल BOSSOFINDIANSHAREBAZAAR को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ, ताकि आपको इस तरीके की बेहतरीन वीडियो मिलती रहे। Thank you so much, God bless.